दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चनल में मैं डोक्टर सुनुल कोठीवाला डर्मेटलोजिस्ट फ्रॉम जैपूर तो दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकीन में होने वाले एक कोमन इंफेक्शन के बारे में हर्पीज इंफेक्शन इसको हर्पीज कहते हैं हर और फिर इसके बाद में जिस जगह पर हर्पीज इंफेक्शन होता है उस जगह के इसाब से नाम हो जाता है कई बार अगर होटो पर हो रहा है तो हर्पीज लेबियलिस बोल देते हैं अगर जनाइटल पर हो रहा है तो हर्पीज जनाइटलिस बोल देते हैं या जनाइटल ह लेंग्विज में cold sore भी कहा जाता है या fever blisters भी कहा जाता है fever blister कहने के पीछे कारण इतना है कि कोई भी febrile illness होती है किसी भी कारण से गर fever हो रहा है तो ये उस fever के बाद में generally harpes के जो निसान है वो देखने को मिलते हैं तो लोग ये समझते हैं कि बुखार की वज़े से हो गया बट ये होता harpes infection है तो जो harpes virus होता है वो दो तरह का होता है type 1 and type 2 ये जानना सरिफ इतना सा इसके लिए जरूरी है कि जो type 1 होता है वो generally अपना oral और nasal areas के पास में या body के दूसरे areas में होता है और जो type 2 है वो specifically endogenital area पे होता है लेकिन rarely ये जो type है वो अलग दूसरी जगह पर भी cross join की sites हैं उन पर भी infection कर सकते हैं यानि type 2 मूँ के आसपास वाली जगह पर infection कर सकता है और type 1 rarely genital पर भी कर सकता है तो दोस्तों ये जो हरपीज वाइरस है ये एक बार infection कर देता है अगर skin में तो उसके बाद में ये फिर अपने spinal जो nerves होती है उनमें एक latent condition में यानि एक सुसुत अवस्था में चला जाता है for the rest of life तो वहां से इसको eradicate करना मुस्किल होता है इसलिए इसके recurrent होने के chances बहुत जादा होते हैं तो जब कभी भी body फिर immunocompromised होती है किसी भी वज़े से stress भी होती है तो फिर ये वहां से उन spinal nerves के थूँ आपस skin में travel करता है वहां पर अपना number increase करता है multiply करता है और दुबारा से फिर से लक्षन दिखा देता है तो जब हर्पीज infection पहली बार होता है उसको primary episode बोलते हैं और उसके बाद होने वाले episodes को secondary episodes बोला जाता है हर्पीज infection होता किन लोगों में ज़्यादा है तो young children's में जहां पर hygiene का proper ध्यान रखना थोड़ा मुस्किल रहता है तो kids में young children में या फिर immunocompromised person में people जो overcrowded areas पर work करते हैं या जिनका overcrowded areas से exposure होता रहता है उन लोगों में हर्पीज infection जादा होता है और और जो type 2 हर्पीज virus है वो after puberty जादा होता है sexually transmitted diseases में आता है genital हर्पीज तो intercourse से unprotected intercourse की वज़े से यासा हो सकता है तो दोस्तों यह लगता कैसे है मतलब आप किसी person को जिसको हर्पीज है environment में कहीं भी कहीं भी आप घुम रहे हैं फिर रहे हैं पार्क में बैठे हैं hotel गए हैं या swimming pool गए हैं या कोई overcrowded area जीम एरिया है शादी बाद समारो पार्टी वगरा है तो इन जगर पर किसी भी person को जिसको हर्पीज हो रखा है उससे direct या indirect contact में आते हैं तो यह virus transmit हो सकता है दैन उसके बाद में 2 से 12 दिन में लेकर के इसका जो एक normal incubation period रहता है जिसमें यह अपने नए person में जाकर के अपनी number को increase करेगा और फिर वहां पर डिजीज create करेगा लक्षन दिखाएगा तो उसमें लगबग 2 से 12 दिन का समय लग जाता है कई बार ऐसा भी होता है कि एक बार आपको अगर हो गया और आपने अगर उसको इनिशिल आपको पता नहीं चला और आपने उसको scratch कर दिया अपने हाथ से किसी से तो वो फिर उस आसपास के area में भी spread हो सकता है अब जो clinical features होते हैं या मुख्य जो लक्षन होते हैं उसमें यह मान के चलिए कि जैसे आपको अगर हर्पीज पहली बार हो रहा है तो पहली बार जब यह हर्पीज होता है तो उसमें लक्षन थोड़े से सीवियर होते हैं जो primary episode होता है वो सीवियर होता है कभी कबार rarely पता नहीं चलता माइल्ड ऐसिंटेमेटिक केसिज भी हो सकते हैं पर ज्यादा तर समय जब होता है तो तीन चार दिन पहले आपको उस एरिया में इरिटेशन फील हो सकता है इचिंग फील हो सकती है बर्निन सेंसेशन फील हो सकता है नेर उसके बाद में थोड़ा redness आ सकता है redness आने के 24 hours के अंदर आपको वहां पर छोटे-छोटे दाने दिख सकते हैं वो दाने अपनी आकार में भी व्रद्धी करते हैं अपनी आकार को बढ़ाते हैं टाइम के साथ में और संख्या भी बढ़ा सकते हैं पर इनकी characteristic characteristic feature यह होती है कि जो दाने होते हैं वो ग्रूप्ड में होते हैं जो बिल्कुल पास-पास एक दूसरे के पास-पास सटे से होते हैं और इनके अंदर बिल्कुल वाटरी फ्लूड बरहा रहता है इनको ब्लिस्टर कहा जाता है तो लोकलाइज ग्रूप्ड ब्लिस्टर यह इसक से बैक्ट्रियल इंफेक्शन से इंफेक्टेड होकर कि उनमें पस भी फॉम हो सकता है और ऐसा तब होता है जब आप उनका उनकी साफसफाई में उस जगे की साफसफाई में कमी रखते हैं अच्छे से उसका ध्यान नहीं रखते हैं तो जो प्राइमरी एपिसोड होता है वो थोड़ा सा लॉंग लास्टिंग होता है मतलब वो यह जूजवली सेवें टेंट फिटीं ट्वंटी डेस तक भी जा सकता है कभी कबार कुछ ऐसी साइट्स पर होता है वहाँ पर वह बहुत इंफ्लामेशन क्रेट कर सकता है सूजन आ सकती है आक क्या सपास नाक क्या जादा लॉंग लास्टिंग हो सकता है अब एक बार हो गया 10 तू 15 डेस में 20 डेस में फिर यह वापस सेटल भी हो जाता है लेकिन उसके बाद अगर आपने इस टाइम पर टीटमेंट नहीं लिया तो सेकंडरी या रिकरेंट एपिसोड्स होने के चांसे थोड़े से जादा रहते हैं तो सेकंडरी एपिसोड्स में और प्रैमरी एपिसोड्स में डिफ्रेंस है कि सेकंडरी एपिसोड्स थोड़े से लेस सीवियर होते हैं यानि पहले की तुलना में थोड़े कम होते हैं थोड़े जल्दी सेटल हो जाते हैं यानि पांस से साथ दिन दस दिन के हर्पीज होने से पहले वाले यानि burning sensation, aging या pain वो लक्षन भी जरूरी नहीं कि हमेशा present हो और इसी वज़े से secondary episodes की कम severity की वज़े से लोग इसको ignore करने लगते हैं फिर लोगों को यह लगता है कि बुखार आया था इसलिए हो गया यह तो नॉर्मल है या शादी ब्याव में गये थे वहां किसी की जूटी चमच खाली होगी या फिर किसी ने मेरी प्लेट से खाना खाली आओगा इसलिए हो गया होगा अना तो यह ठीक हो जाएगा तो बहु जाता है कि हाँ यह भी आज हुआ है 3-5 दिन साथ दिन में यह वापस चला भी जाएगा बिना दवाई की है लेकिन यह जितनी मरतबा होता जाता है रिकरंट एपिसोड उतने ही इसके जो चांसें जो होने के जो प्रवर्ती है वो फास्ट भी हो सकती है कई बार ऐसा होता है पहले तो ये साल में 1-2 बार ही होता था, अब ये साल में 6 बार होने लगा है, 10 बार होने लगा है, अब तो हर महीन ही हो जाता है, तो हमें जब भी ऐसा हो रहा है, तो डॉक्टर को दिखाना चाहिए, और उसका इलाज करवाना चाहिए, ताकि उसकी जो recurrent nature है, उस पर कहीं न कहीं कुछ रोक लगाई जा सके जो secondary episodes हैं उनको होने के कारण क्या क्या हो सकते हैं उसमें फिर आपको कोई और दूसरी disease हुई है या फिर जैसे upper respiratory tract infection URI हुआ है या आप किसी surgery के through गुजरे हैं hospital stay हुआ है कोई emotional stress वाला event हुआ है या फिर suspected person के साथ contact में आये हैं या फिर आप किसी ऐसी परेशानी से गुजर रहे हैं जहां पर आपकी immunity compromised हुई हो यानि कुछ ऐसी medicines आप ले रहे हैं जिनसे immunity कम हो रही हो लंबे समय से या फिर आपको कोई ऐसी बीमारी हो जो आपकी immunity को affect कर रही हो अब दोस्तों जो जनाइटल हर्पीज होता है वहां पर एक stigma और associated हो जाता है पेशेंट के साथ में कई बार कि unprotected intercourse तो हो गया उसकी वज़े से हर्पीज भी हो गया आपने कई बार ऐसा होता है कि proper diagnosis नहीं होने से एक long treatment से गुजरना पड़ता है पेशेंट को तो एक वो mentally थोड़ा सा stress हो जाता है उसमें और कई बार हमने देखा है कि एक बार हर्पीज होने के बाद कई मर्तबा पेशेंट सालों भर तक उस event को बुलानी पाते उसमें यह होता है कि सब लीजन हील हो जाते हैं सब कुछ ठीक हो जाता है उसके बाद भी पेशेंट को यह लगता रहता है कि नहीं मेरे निसान अभी तक ठीक नहीं हुए मुझे कुछ problem है और चूंकि वो एक बोड़ी के private parts से related problem है तो patient थोड़ा सा है जीजीट होता है और problem की वज़े से फिर उस person को anxiety या depression रहने लग जाता है दोस्तों बात करते हैं इसके diagnosis की clinical लक्षनों में आपको यह देखना है कि आपके मुझ के आसपास नाक के आसपास या बोड़ी पर और कहीं आपके आसपास छोटे-छोटे पानी से भरे हुए दाने group में present हैं तो वो हर्पीज हो सकता है आपको उसके लिए डॉक्टर को दिखाना चाहिए बोड़ी के बाकी area पर इसका arrangement जो है वो round shape में ना हो करके linear भी हो सकता है, line की form में भी हो सकता है, उस टाइम पर ये फिर हर्पीज जोटर को confuse कर सकता है तो डॉक्टर को विजिट करना चाहिए तो ज़्यादातर समय डॉक्टर इसको देख कर पैचान लेते हैं clinical diagnosis होता है, कभी कबार अगर जरुत पढ़ती है test की तो फिर इसके जो fluid होता है, उससे एक geng smear बनाया जा सकता है, उसको geng smear बोलते हैं, क्लिनिक पर और उसमें कुछ particular कोसी का ही होती है उसको डॉक्टर चेक करता है या फिर इसके जो भी swab लेकर के इसके fluid से उसका PCR test किया जा सकता है या फिर culture किया जा सकता है लेकिन ये अब बात करते हैं दोस्तों treatment के बारे में तो theoretically science से कहती है कि अगर episode mild है और asymptomatic है तो उसको treat करने की जरूरत नहीं है उसको आप छोड सकते हो लेकिन अगर episode moderate है या severe है तो फिर उसके लिए treatment चाहिए पर दोस्तों होता क्या है कि suppose आपको पहली बार हरपीच हुआ और चलो मान लेते हैं कि वो mild भी हुआ आपको कुछ ही निसान बने तो कई बार क्या होता है कि जो इसके लिए जो immunity develop होती है वो भी इतनी permanent नहीं होती है कि वो इसको lifetime आपको protection दे सके तो better यह होता है कि आपको अगर ऐसा कुछ लक्षन दिखता है तो आप उसको डॉक्टर को दिखा के treatment ले लीजिए treatment बहुत शॉर्ट होता है इसमें 7 days के लिए antiviral drugs दी जाती है कभी कबार 5 दिन से भी कुछ दवाईयों में 5 दिन से भी काम हो जाता है single tablet होती है antiviral और कभी कबार ऐसा होता है कि कुछ creams भी आती है लेकिन creams बहुत ज़ादा effective नहीं होती आई है कि creams के उपयोग से आप इसकी episode की duration को थोड़ा कम कर सकते हो पर वो भी तब जब आप उसको पहले दिन से start करो अब secondary episodes में क्या करना होता है suppose आपको आप well known है हर्पीज के लिए और आपको पता है कि this is हर्पीज ये मेरे को हो गया है और डॉक्टर ने मेरे को ये prescription दिया हुआ है और मुझे ये medicines हर बार prescribe की जाती है तो कोसिस करें कि जब ये आपको हो रहा है तो आप उसको first day से ही medicine को start करें ताकि ये जल्दी settle हो जाए और जितना जल्दी treatment start किया जाता है उतना ही इसके वापस होने का chances कम हो जाता है तो उस्तों जब ये साल में 6 बार से ज़्यादा होता है तो फिर इसका treatment continuous antiviral therapy से किया जाता है जिसको suppressive therapy कहा जाता है तो उसमें फिर डॉक्टर की देखरेक में आपको antiviral medicines को थोड़ा से लंबे समय के लिए लेना होता है वो डॉक्टर recite करता है कि कितने दिन patient को दवाई खिलानी है और कितने दिन बाद उसको बंद करके चेक करना है अगर इसके complications की बारे में बात करें तो अगर हर्पीज infection वैसे तो self-limiting ठीक है 15-20 दिन में पूरा episode खतम हो जाता है लेकिन कभी कबार इसकी severity ज़्यादा हो सकती है तो फिर ये अपके जिस area के आसपास हो रहा है वहाँ पर scarring कर सकता है वहाँ जैसे होटो पर होता है तो वहाँ पर कई लोगों को white spots हो जाते है हर्पीज infection के बाद में या और बाकी जगह पर scarring हो सकती है हलकी फुलकी और एक long time के लिए burning sensation tingling sensation feel हो सकता है कई बार कभी कभी ये skin से अंदर के organs में भी हो सकता है तो वहाँ पर फिर ये eye की mucosa को involve कर सकता है नाक की mucosa को involve कर सकता है गले को involve कर सकता है तो infection फिर आगे spread हो सकता है और कभी कभार फिर ये nervous system को भी आपके brain को भी involve कर सकता है और वैसे होने को ये localized है लेकिन कभी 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 अगर इसको मोका मिलता है तो ये पूरे सरीर पर भी फैल सकता है चपड़ी कि दूसरी बिमारियां जैसे कुछ एक्जेमा हो गया या पैंफिकस हो गया उनके उगावों को यह इंफेक्ट कर सकता है पूरे सरीर पर छाले हो सकता है अब दोस्तों रोक थम के लिए क्या करें जितना हो सके उतना अपनी हाईजिन पर फोकस रखना है ओर क्राउड़ीड एरियाज में अननेसेसरी सर्फेसेज को टच नहीं करना है या आपको अगर कंफर्म पता है कि किसी परसन को अपने इवन फैमिली में अगर आपको पता है कि इनको हरपीज होता है चाहे कभी कबारी होता हो दो-तिन साल में एक बारी तो उस परसन के साथ बिलॉगिंग से उनकी उनके साथ कॉंटेक्ट में नहीं आना है और जनेटल हरपीज के लिए सबसे इंपोर्डेंट यही है कि अन्प्रोटेक्टिड इंटर कोर्स नहीं करना है वैसे कहने को छोटी डिजीज है लेकि कि वो फिर आपके डिजीज के बर्डन को इंक्रीज करता है बहुत चोटी सी डिजीज है कभी आपको ऐसा होता है ऐसे लक्षन दिखते हैं तो अपने डॉक्टर को विजिट करें और बहुत सिंपल सा इसका ट्रीटमेंट है वो ट्रीटमेंट कम्प्लीट करना होता है कभी भी उस treatment को बीच में नहीं छोड़ना होता कि दो दिन तीन दिन की दवाई लेने से ठीक हो गया तो आप उसको बीच में रोग दो जो 5 देज, 7 देज, 10 देज जो डॉक्टर ने बोला है वो complete करके ही बंद करना होता है ताकि आपको यह disease दुबारा ना हो तो दोस्तों मैं उम् थैंक यू